sana makbul से झगड़े के बाद रोते नजर आए Sai Ketan Rao। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। ग्रैंड प्रीमियर पे हमने देखा था कि Sai Ketan Rao इमोशनल हो गए थे। अभी अभी एक घंटे पहले सना और साई के बीच में एक झगड़ा हुआ था और live feed की अगली अपडेट जो मिल रही है वहां पे Sai Ketan Rao इमोशनल होते हुए नजर आ रहे हैं, रोते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए क्या ये पूरी कहानी समझाता हूं मैं आपको। sana makbul और Sai Ketan Rao में थोड़ी देर पहले खाने के लिए एक झगड़ा हुआ था, जिस झगड़े में सना कहीं ना कहीं मस्ती करती नजर आ रही थी और Sai Ketan Rao से उस झगड़े को अवॉइड करने की कोशिश कर रही थी, पर साई जो है वो काफी ज्यादा गुस्सा हो गए थे और पहले दिन उनका आक्रामक अंदाज कहीं ना कहीं गुस्सा में दिखाई दिया, जिसको देख के समझ भी आता है कि साई जो है वो एक शॉर्ट टेम्पर आदमी है और इसके झगड़े काफी ज्यादा होने वाले हैं। लेकिन उसके बाद ऐसा क्या हुआ, उसके बाद Sai Ketan Rao दीपक चौरसिया के साथ बैठे और अपने उन्होंने स्ट्रगल की बातें उन्हें बताई कि कैसे मैंने पहली मूवी करी थी, पहले रोल के लिए मुझे सौ रुपए मिले थे, फिर मैंने कुछ और करा, उसके बाद कुछ और करा, बहुत ज्यादा स्ट्रगल करा, फिर जाके मुझे एक ऐसा रोल मिला जो बहुत ज्यादा मेमोरेबल हो गया, ऑडियंस को बहुत ज्यादा पसंद आया। तो ये सारी बातें Sai Ketan Rao करते करते इमोशनल हो गए और रोने लगे। अब इस पे ऑडियंस के यहाँ पे दो पॉइंट ऑफ व्यू चल रहे हैं। कुछ ऑडियंस का यहाँ पे ये कहना है कि Sai Ketan Rao जो है वो दिल का बहुत अच्छा है, वो काफी ज्यादा इमोशनल है और काफी ज्यादा शांत इंसान है, दिल का वो साफ है, इसीलिए वो इतना ज्यादा इमोशनल हो जाता है और कई बार रोने लग जाता है। लेकिन दूसरी ऑडियंस का ये कहना है कि Sai Ketan Rao जो है भाई वो फेक कर रहा है, ये ड्रामे हो रहे हैं, ग्रैंड प्रीमियर पे भी वो रोने लगा, आज भी वो रोने लगा, हालांकि वही सना के साथ लड़ रहा था, वही ज्यादा गुस्सा दिखा रहा था, सना की इतनी कुछ खास गलती नहीं थी, उस लड़ाई को इनिशिएट साई ने करा और उसके बाद खुद वो जाके रो रहा है, तो क्या ये सिंपैथी लेने की कोशिश है? तो ये दो ओपिनियंस चल रहे हैं दो अलग अलग ऑडियंस के। गाइस मैं आपसे जानना चाहूंगा, अभी अभी जो लेटेस्ट हुआ, पहले एक झगड़ा और उसके बाद एक रोना, लड़ाई के बाद रोना, तो आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू, आपके क्या ओपिनियंस है? क्या आप Sai Ketan Rao को रियल बोलेंगे या फिर आप बोलेंगे भाई ये सिंपैथी ले रहा है, फेक कर रहा है? आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू, आपके क्या ओपिनियंस है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे जरूर बताओ। Bigg Boss OTT season 3 से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट न्यूज को सबसे पहले जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करो इस चैनल को और बेल आइकन को जरूर दबाओ।